Hello students, तो देखिए हमारा topic चल रहा था हस्तकला, तो हस्तकला में हमने देखा था हातों से की जाने वाली कला, यानि वे कलाएं जिसमें हम मशीनों का यूज नहीं कर रहे हैं, जिसमें हम हातों से तयार किये हुए काम कर रहे हैं, तो ऐसी कलाकारी, ऐसी चित्रांकन, ऐसी कलाकृ उनको हम क्या कहेंगे हस्तकला कहेंगे जहां हम हातों का प्रियोग करते हैं तो चलिए हमने कई जो हस्तकला जो हमने देख ली थी जिसमें हमने पॉटरी के संबन में देखा था ब्लैक पॉटरी ब्लू पॉटरी ठीक है कागजी पॉटरी देखा रंगाई छपाई हमने देख थेवा कला, टैरा कोटा, मीनाकारी, बादला, उस्ता कला, कुंदन कला, यह हमने पढ़ा कि, यह कहां-कहां की प्रसिद्ध है, तो उसी में आगे देखते हैं, फड़कला, फड़ जो है किस सब्द से बना है? पड़ से बना है, यानि कि पढ़ना, यानि इसमें हम पढ़ेंग पाबु जी की फड़ राम देव जी की फड़ जब हमने लोग देवता का टॉपिक पढ़ा तो वहां पर हमने देखा कि देव नारायन जी की फड़ जो है वो जंतरवादी अंतर द्वारा जो है जो गुर्जर भोपे होते हैं वो उसको देव नारायन जी की फड़ का वाचन क उनकी प्रसंसा जो है वो उनका जो है व्याख्यान करते हैं ठीक है पाबु जी की फड़ हो गई राम देव जी की फड़ हो गई तो इनका वाचन जो है भोपों द्वारा किया जाता है तो मोटे कपड़े पर देवताओं के जीवन का चितरांकन करना ही फड़ कला कहलाता है औ और फड कला में जो है जोसी परिवार इसमें प्रसिद है ठीक है तो यह आप ध्यान रखिएगा ठीक है पारवती जोसी जो है वो भारत की पहली महला फड चितेरी माने जाती हैं चितेरी यानि की चित्र को बनाने वाली जो हम चित्रकार कहते हैं उसको ही जो मारवारी भासा ह उसमें चितेरी कहा जाता है ठीक है चितेरा या चितेरी तो पारवती जोसी जो है वो भारत की पहली महला फड़ चितेरी हैं पांचा जी जोसी भी इसके कला का रहे हैं तो हमने यहां देखा कि जोसी परिवार जो है वही इसमें सिद्धस्त हासिल है इसको फड़ चित्रण मे फड़ कला में मुख्य रूप से लाल और हरे रंग का ही प्रियोग किया जाता है पाबू जी की फड़ जो है वो काफी लोक प्रिया फड़ है और जब उट बीमार हो जाता है उसके बीमार होने पर जो भौपे होते हैं वो रावन हत्तावादी अंत्र का प्रियोग करते हैं और पाबु जी की फड का वाचन करते हैं जिससे उंट ठीक हो जाता है तो पाबु जी की फड जो है वो काफी लोक प्रिया प्रसिद्ध फड मानी जाती है ठीक है पाबु जी की फड में सबसे पहले जो है वो भाले का जो है वो चित्र बना होता है और पाबु जी की घोडी जो है केसर कालमी इसको काले रंग में जो है वह चित्रित किया जाता है फिर देखें देव नारायन जी की फड़ तो ये हम पहले पढ़ चुके हैं देव नारायन जी की फड़ जो की सबसे लंबी फड़ है और सबसे बड़ी है और ये सबसे पुरानी फड़ भी है जंतरवाद यंत्र के द्वारा जो है गुर्जर भोपे जो है फड का वाचन करते हैं वाचन का अर्थ क्या होता है यानि कि उसको बोलते हैं पड़ते हैं गुर्जर जाती में जो है वो बहरू की पूजा करने वाले पुरुज जो है उसको भोपा कहते हैं ये फड जो है वो लंबी होती है यानि की 25 अहात लंबी होती है ये फड़ देवरारायन जी की फड़ ठीक है इसी लिए राजिस्थान की सबसे बड़ी फड़ जो है ये कहलाती है और मैंने आपको ये भी बताया था कि 1992 को इस फड़ पर जो है डांक टिकट जारी किया गया है ठीक है तो ये एक मात्र ऐसी फड़ है जिस पर डांक टिकेट जारी किया गया है ये भी आप याद रखिएगा उसके बाद देखें राम देव जी की फड़ तो राम देव जी की फड़ जो है वो सबसे पहले चोथ मल जोसी ने बनाई थी ठीक है ये याद तो इस तरीके से जो है वो कपड़े की जो है ये बनी होती है और इस पर जो है चाहे राम देव जी हैं देव नारायन जी हैं पाबु जी हैं तो इनके जो है वो चित्र बने होते हैं यानि कि इनके जीवन चित्रन होता है कि किस तरीके से है इन्होंने संघर्च किया था ठीक ह और इसलिए इन्हें लोग देवता की श्रेणी में हम रखते हैं तो इनकी प्रसंसा का चित्रन जो है वह है फड़ चित्रन कहलाता है फिर देखें पिछवाई पिछवाई यानि की पीछे जो है वो यहां पर कलाकारी करना जैसे कि कोई भी मूर्ती है मान लीजिए यहां पर मैंने मूर्ती बनानी कोशिश की है यहां पर मान लीजिए भगवान श्री कृष्ण की मूर्ती है और उनके पीछे जो है क्या की जा रही है यहां पर चित्रकारी की जा रही है तो इसे ही पिछवाई कहा जाता है तो पिछवाई में जादतर जो है भगवान कृष्ण की बाल लीलाओं को कपड़े पर चितरित किया जाता है ठीक है चाहे वो उनका मक्षन खाते हुए दिखाना हो या उनका कोई भी शरारत करते हुए हो या उनको जो है गायों के साथ जब वो चरा रहे थे उनको तो वो चितरांकन या फिर राधा जी के साथ जो है जो भी क्रीनाई करते हैं अपने जो है सखाओं के साथ तो वो सबी जो है इनकी बाल लीलाओं को जो है वो कपड़े पर चितरत इसमें किया जाता है और पीछे जो है वो इतनी सुंदर जो है वो चितरकारी की जाती है तो यहाँ पर पिछवाई का अर्थ यही है पीछे चितरांकन करना मूर्ती के पीछे दिवार पर कपड़े पर चितरांकन करना और नात द्वारा नात द्वारा कहा है रासमद में है तो नात द्वारा रासमद जो है इसके लिए प्रसिद है और लच्छी राम जो है इसके प्रमुख कलाकार है नाथ द्वारा में तारकसी के जेवर भी प्रसिद्ध हैं जिसमें चांदी के पतले तारों द्वारा निर्मित जेवर भी बनाये जाते हैं तो यहां रासम्मद नाथ द्वारा में यहां तारकसी यानि की तारों को कसकर बनाये जाने वाले जेवर जिसमें चांदी के पतले तारों द्वारा जो है जेवर बनाये जाते हैं ठीक है फिर देखिए कोफ्तगिरी तो कोफ्तगिरी का अर्थ होता है लोहे या फॉलाद की बनी वस्तुओं पर सोने के पतले तारों का काम करना ठीक है पंजाब आई पंजाब से गुजरात आई और गुजरात से राजिस्थान में आई ठीक है और राजिस्थान में हम देखते हैं कि जैपुर और अलवर जो है कोफ्तगिरी जो कला है उसके लिए जाना जाता है ठीक है तो याद रखें लोहे या फॉलाद की बनी वस्तुओं प तो है यह धातू को खोद कर उसमें तार भरना ठीक है तह निशा यानि कि तह तक जाना अर्थ तो यही हुआ तो तह तक जाना यानि कि धातू को खोद कर और उसमें फिर तार भर देना तह निशा कहलाता है कई बार क्या होता है कौफद गरी और तह निशा जो है इसमें कन्फ तो यहां पर अर्थ जो है वो ध्यान में रखना तह यानि की तह तक जाना यानि गहराई तक जाना तो धातू को खोदा और उसमें जो है वो तार भरा तो इसी कला को तह निशा कहा जाता है पीतल पर सोने की कारी गरी करना अलवर जो है इसके लिए प्रसिद्ध है और जाइन को गहरा खोद कर पतला तार जो है वो इसमें भर दिया जाता है ठीक है तो इसमें जो है तह निशा में हम तलवार देखते हैं कटार देखते हैं ठीक है या जो पीने वाला हुक्का होता है हुक्का के हत्ते होते हैं उस पर ये कला जो है वो देखने को मिलती है नेक्स्ट देखिए गोटा तो गोटा वही होता है जो कि हमें कोई चुन्डरी होती है न तो उसके जो किनारे पर हमें दिखाई देती है सुन्दर सी ऐसा लगता है जैसे कि सोने के तारका इसमें जो है वो प्रियोग हुआ है चांदी के तारका जो है इसमें प्रियोग किया गया है ठीक है तो खंडेला सीकर जो है गोटे के लिए बहुत प्रसिद है खंडेला सीकर का नाम जो है वो बहुत आता है बिनाय अजमेर और जैपुर यहां का जो ग प्रसिद्ध है और गोटे भी कई प्रकार के होते हैं चोड़े गोटे होते हैं आपको धुन्हे पतले गोटे भी देखे हुँगे इसके अलावा जो है लपपा, लपई, किरन, बांकडी, गोखरू, नकसी ये सब भी गोटे के प्रकार हैं और ये प्रकार जो है वह भी खजूरी इस तरीके से दे दिया जाए और पूचा जाए इसमें से गोटे का कौन सा प्रकार नहीं है तो खजूरी जो है वह कोई भी गोटे का प्रकार नहीं है ठीक है तो यह नाम जो है वो आप याद रखेगा लपा जो है जादा चोड़ा जो होता है वो लपा गहलाता है का प्रकार है लप्पी जो कम जोड़ी होती है वो लप्पी होती है ठीक है इसी तरीके से किरन होती है और किरन जो है वो मतलब जालर जो होती है उस तरीके की होती है बादले से बनी जालर को किरन कहते है जो साड़ी या घूंगट के किनारे पर लटकी हुई मिलती है ठीक है त तार से तो वो बांकडी कहलाती है और गोकरी जब गोटे को मोड कर बनाया जाता है ठीक है और ओडनी पर लगाया जाता है तो उसे गोकरी गोकरू कहते हैं ठीक है नकसी जो है वो कम चोड़ाई का जो गोटा होता है उसको नकसी कहते हैं तो ये सभी जो है वो गोटे के प्रक कुंदनकला कुंदनकला जो है जैपूर की प्रसिद्ध है और सोने चांदी की आबूशनों पर कीमती पत्थर की जड़ाई जो है वो कुंदनकला कहलाती है तो इसमें जो है वो जादा बताने की आवेशक्ता नहीं है क्योंकि सभी जानते हो कि कुंदन क्या होता है कि जो पत् जैपुर की प्रसिद्ध है नेक्स्ट देखें खेसला तो खेसला जो है जो भी गाउं के बच्चे हैं उनको पता लगी गया होगा खेसला क्या होता है ओडने का होता है ठीक है जिसको हम ओडने के प्रियोग में लेते हैं तो लेटा गाउं जालोर में खेसला के लिए में आपको ओड़े हुए ही मिलेंगे तो लेटा गाउं जो है जालो और ये प्रसिद है खेसला के लिए मुरादावादी जी ये जैपुर में प्रसिद है और ये है क्या पीतल के बरतनों पर खुदाई का काम करना यानि कोई भी पीतल का बरतन होता है यदि उस पर डिजाइन डाली जाती है और उसे खोद खोद कर जो उस पर काम किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं मुरादावादी कहते हैं ठीक है नेक्ट देखिए दरियां दरियां वहीं है जो हम बिछाने में काम में लेते हैं ठीक है और इन दरियों पर बैठ कर जो है वो हम कोई भी काम जो है व पुद्पुर का सालावास दरियां जो हैं यहां की प्रसिद्ध हैं फिर देखिए कास्ट कला कास्ट कला कास्ट यानि की लकडी तो लकडी से बनाई गई कलाकरतियां तो बसी चित्तोर जो है वो इसमें प्रसिद्ध है कास्ट कला के लिए और इस कला के जन्म दाता तो बावन इस्वी में मालपुरा और टॉंक से गोविंद सींग के समय में स्टार्ट होती है तो ये थोड़ा याद रखें ठीक है कास्ट कला जो है वो बसी चित्तोर की प्रसिद्ध है फिर देखें रमकडा उध्योग तो रमकडा उध्योग क्या है देखें जो घिया पत्थर होता है उसका जो है वो चूरा बना लेते हैं यानि पाउडर बना लेते हैं और उस पाउडर से मूर्ती बनाने की कला जो है वो रमकडा उध्योग कहलाती है तो गलिया कोट डूंगरपूर जो है इस कला के लिए प्रसिद है फिर देखें तलवारें तलवारें जो है वो सिरोही की प्रसिद है तलवारें क्या होती है तो इसका तो अर्थ आप सभी को पता है फिर देखिए जट पटियां जट पटियां क्या होती है ये जो है बकरी के बालों से जो दरियां बनाई जाती है छोटी छोटी तो उनको ही जटपटी कहा जाता है इसे हम छोटी चटाई भी कहते है ठीक है और जो जहाज की जो कालीन बनाने में काम में ली जाती है जसोल बाडमेर की ये प्रसिद्ध है और कुमहर जाती जो है इसको बनाती है ठीक है और यहां राजिस्थान में ये बनती है और यहां से यूरोपियन कंट्री जो है और जो अरब देश हैं यहां पर इनका एक्सपोर्ट जो है वो किया जाता है इनको जो है यहां से निर्यात किया जाता है फिर देखें जूतियां जूतियां जो की शादी वगरा में भी हम ठीक है तो जूतियां जो है जोदपुर में इनको मोजडी कहते हैं जैपुर में इनको नागरी कहते हैं और चुरू में इनको बिनोटा कहा जाता है ठीक है तो आप ये नाम याद रखें कि जोदपुर में जूतियों को कहते हैं मोजडी जैपुर में नागरी और चुरू में बिनोटा अगला देखें तबक तबक जो है वो है जैपूर का प्रसिद है और चांदी के तार को हिरन की खाल पर पीट कर बनाया जाता है तो थोड़ा सा आप ये ध्यान में रख लें कि ये जैपूर का प्रसिद है अगला देखिए बंधेज अगला देखिए बंधेज बंध तो जब कपड़े पर किसी जगए रंग नहीं चड़ाना हो तो हम उस कपड़े को बान देते हैं ठीक है तो उसी को क्या कहते हैं बंधेज तो बंधेज जो की हमने देखा है बंधेज की चुन्डरी होती है बंधेज का साफा होता है तो बंधेज की जो सबसे बड़ी मंडी ज को पदमश्री का अवॉर्ड भी दिया गया था तो ये भी जुदपूर के ही थे फिर देखे पॉम्चा पॉम्चा हम इसके बारे में पहले पढ़ चुके हैं जैपुर का प्रसिद्ध है पॉम्चा और इसका प्रियोग जो है वो कब किया जाता है जब लड़के का जन्म होता है तो पीला पॉम्चा जो है उसके माईके से आता है और लड़की के जन्म पर गुलाबी पोमचा आता है तो एक्जाम में ये पूछा गया है पीला पोमचा और गुलाबी पोमचा के बारे में ठीक है कि लड़की के जन्म पर कौन सा पोमचा उड़ाया जाता है तो पीला, गुलाबी, लाल तो ध्यान में रखें गुलाबी पॉमजा उसके अलावा कुछ और भी हैं हस्तकलाओं में देखिए कहां के प्रसिद हैं लोहे के औजार जो है वो नागोर के प्रसिद है पेच वर्क जो है वर्क कहां का प्रिसिद है सेखावटी शेत्र का प्रिसिद है तो यह जो पेच वर्क होता है यह क्या होता है देखिए जब कपड़े को डिजाइनों में काट लिया जाता है और उस डिजाइन को दूसरे कपड़े पर सिल देते हैं उसको पेच वर्क बोलते है चटापटी वर्क वो भी सेखावटी का प्रिसिद्ध है ठीक है और पेच वर्क क्या है इसमें कपड़े को डिजाइनों में काटा जाता है और काट कर जो है वो उस डिजाइन को दूसरे कपड़े पर सिला जाता है इसमें सिलना है और चटापटी में क्या होता है वहाँ पर लगाना होता है मिरर वर्क मिरर वर्क जो है वह है जैपूर का प्रसिद्ध है फिर देखें जस्ते की मूर्तिया जो है वो जोतपूर की है और कोटा डोरिया मनसूरिया जो है वो केथून कोटा का है ये जो है वो आप याद रखें कोटा डोरिया कहां का प्रसिद्ध है कोटा केथून का ठीक लाग का काम हो गया ये कहां का प्रसिद्ध है जैपूर के प्रसिद्ध है कट पुतली जो है वो उदैपूर की प्रसिद्ध है हाती दांत जोदपूर और पाली क्या है गलीचे जो हो गए बीका नेर और जैपूर की जेल में बनाया जाते हैं गलीचे वही दरिया जो होती है वही उनी कंबल जैसल मेर का है महंदी जो है वो सोज़त की प्रसिद है पेपर मेसी जो है वो जैपुर का प्रसिद है तो ये समझ लीजिए ये पेपर मेसी क्या होता है कागज की लुगदी से जो भी वस्तुएं बनाई जाती है उसी को पेपर मेसी कहा जाता है पेपर यानी की कागज ठीक है, तो कागज को कुट-कुट कर जो लुगदी बनाइ जाती है और उसके बाद जो है वो वस्तवे बनाई जाती है तो जैपुर का ये प्रसिद है तो जहां हम देखते हैं जो लेंप स्टेंड होता है पैन स्टेंड होता है फूल दान होता है जो भी सजाने का सामान जो है वो बनाया जाता है वो इसी से बनता है इसी कला से बनता है संग मरमर की मूर्तियां जो है वो जैपूर की प्रसिद्ध है अर्जुनलाल प्रजापत को जो है वो इसमें पदमश्री अवार्ड मिला है संग मरमर की मूर्तियों में तो यहां पर हस्तकला का टॉपिक जो है वो आपका होता है पूरा और बार बार इनको पढ़िये नाम याद रखिये मैंने ही कई बार जो है वो नाम इनके बोले हैं जिससे कि आपको याद ये हो जाएंगे तो थोड़ा सा चलिए अब हम लोग जो है वो रिवाइस कर लेते हैं जो भी याद किया हुआ है एक पर रिकॉल करने से सबी चीज़ा जो है वो याद हो जाएंगी तो सबसे पहले देखिए हमने क्या पढ़ा था ब्लू पॉर्टरी पढ़ा था जहां हमें क्रपाल सिंग सिखावत का नाम याद रखना है और जैपूर याद रखना है ठीक है और मान सिंग प्रतम के समय स्टार्ट होते हैं जो ब्लू पॉर्टरी का काम और राम सिंग सेकंड के समय जो है उसका बहुत ज़्यादा डेवलोप्मेंट होता है ब्लैक पॉर्टरी कोटा की है कागजी पोटरी अलवर की है थेवा कला जो है वो कहां की है प्रताब गड़ का सुनी परिवार यानि प्रताब गड़ की है तेरा कोटा मिट्टी को पका कर बनाई गई मूर्तियां राज समध मुलेला काओं प्रसिद है मीनाकारी जैपुर की है कुंदनकला जैपुर की है बादला जोदपुर का है ठीक है पानी पीने का बरतन उस्ताकला बीकानेर की है उट की खाल पर जो सोने की चितरकारी होती है फिर हमने नमदे देखे थे टॉंक के प्रसिद्ध हैं रंगाई छपाई जो है वो कार्रे देखा हमने फड कला जिसमें हमने लोग देवताओं के बारे में भी याद कर लिया कि पाबु जी की जो फड है उटके बीमार होने पर भोपा जो है वो रावर हत्तावादियंत का प् पिछवाई मूर्ती के पीछे दिवार पर जो चितरांकन होता है जहां रादा कृष्ण जो है या कृष्ण भगवान की बाल लीलाएं जो है उनके चितर होते हैं लच्छी राम प्रमुक का लाकार है पिछवाई के फिर हमने देखिए तहनिशा कौफ्तगिरी की बात की थी त तहनिशा तहनिशा यानि की पतला जो तार होता है उसको भर देते हैं गहरा खोदगर ठीक है अलवर का प्रसिद्ध है कौफ्तगिरी लोहे की जो वस्तुएं होती है उनके सोने के जो पतला तार होता है उसका कम जैपुर अलवर की प्रसिद्ध है गोटा जो है वो खंडेल सीकर का प्रसिद्ध है और फिर हमने क्या पढ़ा उसके बाद जो है वो हमने कास्ट कला के बारे में पढ़ा बसी चितोरगड की है फिर हमने मुरादा वादी देखा जैपुर की प्रसिद्ध है दरियां देखी नागोर का टांकला गाउं प्रसिद्ध है और जोतपुर का जो सालावास गाउं जो है वह भी दर्यों के लिए प्रसिद्ध है ठीक है फिर हमने जो है वो बंधेज के बारे में देखा जोधपुर में फैक्टरी है बहुत बड़ी और बंधेज चुन्डरी जो है जोधपुर की प्रसिद्ध है और उसके बाद जो है वो हमने गलीचे देख तो ऐसे ही आप लोग जो है इनको बार बार बोलेंगे और ये याद हो जाएंगे तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जब तक आप इनको पढ़िएगा थेंक यू लोसानी आप लोगिए ऑार बोलेंगे यू ऌर बार करते हैं झ़ते हैं।